हेलो गाइस, नमस्कार, स्वागत है आपके ही अपने यूट्यूब चैनल पे। और आज हम बात करेंगे दोस्तों एक ऐसे इंडिकेटर के बारे में जिसमें आप प्रॉफिट जनरेट हमेशा कर सकते हैं। मैं लाइव एग्जांपल आपको दिखाऊंगा कौन सी तरह और किस जगह इसने सिग्नल्स प्रोवाइड किए हैं, ठीक है। तो उसके पहले अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल पे फर्स्ट बार विजिट किया है तो प्लीज़ करके सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए वीडियो को एंड लाइक करिए। चलो बात करते हैं। यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं पाँच मिनट टाइम फ्रेम के ऊपर ये यहाँ पे इंडिकेटर यहाँ पे चल रहा है। और यहाँ पे अगर मैं जूम आउट करता हूँ तो इस जगह आप चेक कर सकते हैं। थोड़ा सा मैं टाइम फ्रेम इसको बड़ा कर लेता हूँ क्योंकि ज़्यादा यहाँ पे नहीं दिखेगा, ठीक है। तो ये मैंने यहाँ पे जूम किया और इस जगह आप चेक कर रही है कि किस जगह उसने बाय का सिग्नल दिया, किस जगह उसने यहाँ पे सेल का सिग्नल दिया, ठीक है। तो एक मिनट, अगर आप इसको परचेज करना चाहते हैं तो बिंदास कर सकते हैं, अदरवाइज आप मेरे को कांटेक्ट कर सकते हैं या फिर टेलीग्राम ग्रुप के अंदर भी ज्वाइन हो सकते हैं। यहाँ पे अगर स्क्रीन के ऊपर आपको मैं दिखा देता हूँ कि यहाँ पे इसने बाय का सिग्नल दिया, जैसे ही थर्ड नंबर यहाँ पे प्रोवाइड होता है, थर्ड नंबर प्रोवाइड होने के बाद में आपको थोड़ा सा वेट करना है। वेट मीन्स यहाँ पे ग्रीन सिग्नल यहाँ पे भी नीचे बनना चाहिए। जैसे यहाँ पे ग्रीन सिग्नल बनेगा और यहाँ पे थर्ड नंबर प्लेसमेंट होगा तो आपको यहाँ पे प्लेसमेंट बाय ऑर्डर करना है। इसके बाद में जब तक ऊपर राइट टिक नहीं हो जाता है, जब तक आपको एक सेल सिग्नल नहीं मिल जाता है, यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं, यहाँ पे आपका टीपी बुक हुआ, यहाँ से आपने परचेज किया जीरो पॉइंट लगभग जो भी आपने परचेज किया तो इस जगह आपके टीपी बुक होता है, ठीक है। इस जगह अगर बुक करते हैं तो यहाँ पे समथिंग आपको सात डॉलर के आसपास यहाँ पे प्रॉफिट बुक होता है, ठीक है। इसके अलावा जब थर्ड नंबर यहाँ पे प्लेसमेंट होता है तो मार्केट यहाँ से गिरेगा गिरेगा और यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं, यहाँ पे भी आपका सेल ऑर्डर लग चुका है। तो यहाँ पे आपका स्टॉप लॉस और टीपी आपको ओपन रखना है, ठीक है। इस बात का आपको ध्यान रखना है। इसके बाद में मार्केट गिरता हुआ गिरता हुआ कितना गिरा आप चेक कर सकते हैं और यहाँ पे भी आप चेक कर सकते हैं, ठीक है। एक बात का आपको ध्यान रखना है कि यहाँ पे थर्ड नंबर प्लेसमेंट नहीं हुआ है और यहाँ पे भी आपको एक ग्रीन सिग्नल मिला है जैसे कि ऊपर परचेज करने का, तो आपको यहाँ पे भी परचेज नहीं करना है। चलो आपको पंद्रह मिनट टाइम फ्रेम के ऊपर कोई भी सिग्नल परचेज नहीं हुआ है। अगर यहाँ पे देखते हैं तो यहाँ पे बाय का मिला, इस जगह बाय का मिला, यहाँ पे थर्ड नंबर प्लेसमेंट नहीं है। अगर आप यहाँ से एंट्री चूक भी जाते हैं तो यहाँ से यहाँ से आप थर्ड नंबर से एंट्री ले सकते हैं यहाँ से, क्योंकि आपको सेल का एकदम यहाँ पे एक रेंज मिल चुका है जिसके ऊपर से यहाँ पे आप लगभग बीस डॉलर के आसपास प्रॉफिट बुक यहाँ पे कर सकते हैं। उसके अलावा आपको यहाँ पे अगर ओपन रखना है आपका टीपी तो ओपन भी रख सकते हैं स्टॉप लॉस के साथ। और यहाँ पे वापस चेक कर सकते हैं, एक थर्ड नंबर यहाँ पे प्लेसमेंट हुआ, यहाँ पे बाई किया, यहाँ पे एक दो तीन डॉलर का प्रॉफिट बुक हुआ। उसके बाद में यहाँ पे किसी भी तरह का ऑर्डर प्लेसमेंट यहाँ पे नहीं हुआ है, क्योंकि दोस्तों ये हम देख रहे हैं पंद्रह मिनट टाइम फ्रेम के ऊपर, ठीक है।
थोड़ा सा एक टाइम फ्रेम चेंज करते हैं या फिर यूएसडी जेपीवाई में इसको मैं कन्वर्ट करता हूँ, ठीक है। ये मैंने यहाँ पे यूएसडी जेपीवाई में कन्वर्ट किया। यहाँ पे आपको सभी करेंसी के नाम दिख जाएंगे जिसके ऊपर आपको यहाँ पे चेक कर सकते हैं, आप कन्वर्ट कर सकते हैं, ठीक है। यूएसडी जेपीवाई की दोस्तों अगर बात करते हैं तो यहाँ पे आपको एक प्लेसमेंट होता है, यहाँ पे एक प्लेसमेंट होता है और यहाँ पे एक प्लेसमेंट होता है कि भाई बाय कर लो, ठीक है। यहाँ पे आपको बाय करने के लिए प्लेसमेंट होता है तो यहाँ पे एक सेल का मिलता है, तो आपको यहाँ पे कुछ भी नहीं करना है। यहाँ पे एक सेल का और मिला ऊपर जाके, तो यहाँ पे आपको बाय का मिला, तो यहाँ पे भी आपको कुछ भी नहीं करना, ठीक है। थोड़ा सा वेट करेंगे, यहाँ पे एक स्ट्रॉन्ग सिग्नल मिला, यहाँ पे स्ट्रॉन्ग मिला, ये आपका टीपी बुक हो गया यहाँ पे इस जगह। यहाँ से आपका सेल का मिला, परंतु यहाँ पे थर्ड नंबर प्लेसमेंट नहीं हुआ है, तो आपको वेट करना है। यहाँ नीचे आया, इस जगह वापस आपको यहाँ पे बाय का मिला, तो यहाँ से आप राइट टिक लेके इस सपोर्ट लाइन के हिसाब से आप इसको ट्रेडिंग या फिर आप कोई भी जीरो पॉइंट जीरो वन के लोड साइज के ऊपर आप ट्रेड कर सकते हैं। यहाँ से मार्केट गिरा, अप गया, यहाँ पे थर्ड नंबर मिला, परंतु एक बात का आपको ध्यान रखना है, ये थर्ड नंबर यहाँ पे मिल गया, परंतु यहाँ पे अभी तक सेल का सिग्नल नहीं मिला है, तो आपको वेट करना है। जब यहाँ पे अगर ये जो लाइन है रेड हो जाती है, इस जगह ये रेड लाइन हो हो गई और यहाँ पे थर्ड नंबर है, तो आपको यहाँ पे सेल और इसके जस्ट ऊपर ही आपको स्टॉप लॉस प्लेसमेंट करना है, ठीक है। तो दोस्तों thank you so much, group के अंदर ज्वाइन हो जाइए जिसमें आपको हमेशा कुछ न कुछ अपडेट मिलती रहेगी। थैंक यू सो मच, धन्यवाद।